सब्सक्राइब कीजिए सुपर्शिवानी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस रेस्पी वीडियोस सबसे पहले देखनें के लिए हेलो फ्रेंड्स महुशिवानी आप देखरें मेरा चैनल सुपर्शिवानी आज हम बनाएंगे कैरेक और चॉक्रेट लॉलिपॉप ये देखनें में टेम्टिंग तो होते ही हैं साथी जात खाने में भी बहुत ही टेस्टी होते हैं तो चले इस लॉलिपॉप को बनाना शुर PSofer शुगर हम लेंगे या पर बन कप 2 दीबल स्पूण हम लेंगे यहा पर कर भूजे के भीज घी हम लेंगे याप फु 새로 खुमर कर लिया है फुल क्री मिल्क में लेंगे यापर आप चाहे तो इसकी जगे कंडेंज Mark याफर मावा ले सकते हैं सबसे पहले इमें बना और यह हमारे गाजर अच्छे से ग्रेट हो चुके हैं तो अब हम इने बोल में ट्रांस्वर कर लेंगे और यहां मैंने ग्रेट की हुई गाजर को एक बोल में मैंने ट्रांस्वर कर लिया है अब हम एक यहां पर प्रैन करम करेंगे इसमें हम वन टिबल स्पून घी आट करें इसमें हम सभी ड्र fighters को अच्छे से अफ्राइ कर लेंगे हमारे रे यह फ्री इसमें एक बोल में ट्राइब कर लेते हैं अब हम फिर से वही सेम पैन गरम करेंगे इसमें हम वन टेबल स्पून घी आड़ करेंगे अगर आप घी कम खाना पसंद करते हैं तो आप इन लट्वों को बिना घी के भी बना सकते हैं अब हम इसमें ग्रेट की हुई गाजर आड़ करेंगे अब हम इस गाज़र को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे गाज़र थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है तो अब हम इसमें शुगर एड़ करेंगे शुगर को अच्छे से मिक्स कर देंगे और यह शुगर अच्छे से डिजॉल्व हो गई है अब हम इसमें ग्रिटेट कोकोनाट आट करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम मेडियम फ्लेम पर दो मिनिट के लिए पका लेंगे अब इसमें हम मिल्क अट करेंगे इसे हम चला देंगे हमें इसे मिल्क के इवेपरेट होने तक पकाना है मैंने यहां मिल्क यूज किया है आप चाहें तो इसे बिना मिल्क के भी बना सकते हैं और यहां मिल्क अच्छे से इवेपरेट हो गया है अब हम इसमें क्रेश की हुए लाइची अट करेंगे इसके बाद इसमें हम फ्राय की हुए ड्राइफूट सेट करेंगे सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे ठंडा होने के बाद हम इनके लड्डू की शेप के बॉल बना लेंगे और अब यह अच्छे से ठंडा हो गया है तो अब हम इसके लड्डू बना लेते हैं एक टेबली स्पूनी से हम अपनी हतेलियों पर ले लेंगे इसे हम गोल शेप दे देंगे और इसे प्लेट में रखते जाएंगे इन गाजर के लड़ूं को कोट करने के लिए हम लेंगे याँ पर थोड़ी सी ब्लैक कमपाउंड चॉकलेट और थोड़ी सी लेंगे याँ पर मिलक कमपाउंड चॉकलेट और थोड़े से हम लेंगे याँ पर डेकॉरेट करने के लिए स्प्रिंकलर्स अगर आप इन्हें परचेज करना चाते हैं तो मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं आप महां से क्लिक करके इन्हें परचेज कर सकते हैं और हम लेंगे याँ पर थोड़े से टूथपिक्स हम सबसे पहले इस चॉकलेट को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे इसके लिए अपनी चॉकलेट को हम माइक्रोव के अंदर रखेंगे अब हम अपने माइक्रोव में एक मिनट का टाइमर सेट करेंगे और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे अब हम अपने गाजर के लड़व में टूथपिक को ऐसे अंदर डाल देंगे और मैंने याँ पर सभी लड़व में टूथपिक को अंदर डाल दिया है एक यहाँ पर हम छोटी ट्रे लेंगे जिसके बॉटम में हम बटर पेपर को रखेंगे इस बटर पेपर से जो हमारे लॉली पॉप है वो बड़े ही आसानी से बाहर निकलाएंगे हमारी चॉकलेट यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो गई है इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो इस चॉकलेट को डॉबल बॉलर पॉसेश से भी से मेल्ड कर सकते हैं अब हम अपने गाजा के लड़ों को इस चॉकलेट में डिप करेंगे इनको ऐसे प्रेट में रखते जाएंगे इसके उपर हम ऐसे स्प्रिंकलर डालेंगे को होसाओ socket से अपने हाएंगे तो ऑालें आप시र ंपने वेस्प्रिंग रख़ों को बिते टींदраз कित रLESP घॉका हु़ ऐसे ही सारी लॉलीपॉप को हम तयार कर लेंगे यह हमारी कैरेट्स एंड चोकलेट लॉलीपॉप जो बनकर तयार हैं आप इन्हें जरूर बनाईए और मुझे जरूर बताए कि आपकी लॉलीपॉप कैसे बने हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शियर करना बलकुन ना भूलें क्योंकि मैं ऐसे इंपोर्टेंट वीडियो अक्सर लेकर आती रहती हूं आप इसे माइक्रोव में गरम करके सर्व करें इससे और भी टीस्टी लगेगा खाने में तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और फेस्बुक और वाट्सेप पर शेयर करना बिलकुर मत भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि मैं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो अक्सर लेकर आती रहती हूं आप मुझे फेस्बुक और इंस्टाग को सब्सक्राइब करें और अपनी फेवरेट रेसिपी देखने के लिए वीडियो लिंक्स पर क्लिक करें